अजय पार धाम की महिमा निराली। जी हाँ, खबर है यूपी के ललितपुर ज़िले की महरौनी थाना अंतर्गत ग्राम पंचायत बानपुर में स्थित अजय पार धाम में एक कुंड स्थित है, जहां पर चर्म रोगों से मुक्ति मिलती है। और यहां पर मान्यता है कि यहां से जल लेकर यदि खेतों में छिड़क दिया जाता है तो फ़सलों के सभी प्रकार के रोगों से मुक्ति मिल जाती है। देखिए ललितपुर से प्रदीप चतुर्वेदी की यह रिपोर्ट।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रदीप चौबे। आज मैं मौजूद हूं ग्राम पंचायत बानपुर के तीर्थ क्षेत्र अजय पार में। यहाँ इस मंदिर में श्री हनुमान जी महाराज विराजमान हैं और इस मंदिर का बड़ा बहुत महत्व है। यहाँ का महत्व इतना है कि यहाँ से 50-50 किलोमीटर 100-100 किलोमीटर दूर से लोग यहाँ का जल लेने आते हैं, क्योंकि इस जल को ले जाकर अगर कोई किसान अपने खेतों के चारों तरफ छिड़क दे तो उस खेत में रोग नहीं लग सकती। और जो कीटों का प्रयोग प्रकोप होता है, जैसे कि इल्ली या कोई भी हो अन्य, तो वो उस खेत से दूर भाग जाएंगे। और इस तीर्थ क्षेत्र का एक और विशेष महत्व यह है कि यहाँ पर जो चर्म रोग जिस किसी को हो और वो यहाँ पर आ जाए, स्नान कर ले, तो उसका वो है बहुत ही जल्दी ठीक हो जाता है। यहाँ पर आज मैं आया तो यहाँ पर बहुत दूर दूर से लोग आए। आइए उन लोगों से भी जानते हैं कि उनको यहाँ का पता किस तरह पड़ा और यहाँ का उनके दिलों में किस प्रकार का महत्व है। यहाँ पर इस मंदिर पर, इस मंदिर के बगल से ही एक नदी निकली है जिसमें से जल भरकर और हनुमान जी महाराज के मंदिर के पास चढ़ाकर उस जल को ले जाकर फसलों पर डालना पड़ता है। यहाँ पर बहुत ही लोग, बहुत दूर से लोग आए हैं। आइए अब उनसे जानते हैं। बताइए भैया, आप लोग कहाँ से आए हैं?
हम भैया जनपद पंचायत बल्लभगढ़ से आए हैं, तहसील बल्लभगढ़, थाना बल्लभगढ़, जिला टीकमगढ़, मध्य प्रदेश।
तो आपको यहाँ की जानकारी पहले से थी या आपको किसी ने दी?
हाँ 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 हमको पिछले साल से थी, क्योंकि हमारे खेतों पर ये चूहा लगता है ना, इसको कटा बोलते हैं, तो कटा लगता था, तो बोलते बोले आदमी ने बताया कि अजय पाल बाबा जो हैं उनके पास जाओ, वहाँ का ये पानी ला करके आप वो अपने खेतों को छिड़काव करेंगे तो आपका खेत मतलब जो भी चूहा वगैरह है जो भी हो जाएंगे।
अच्छा, पिछली अच्छा। हम्म।
तो हम पिछले साल आए तो बाबा की कृपा से हम यहाँ से पानी ले गए, घर पर गए, अपने खेतों पर डाला, तो हमारे यहाँ का पूरा जो कटा लगा था, जो इल्ली लगा था, वो सब सही हो गया।
अच्छा। हम्म।
इसलिए हम इस बार भी यहाँ आए हैं। इनकी कृपा बहुत अच्छी है।
अच्छा, तो आप परिचित हैं बिल्कुल यहाँ से?
नहीं, बिल्कुल परिचित का हमने पिछली बार किया है ना ऐसा, ले गए ना यहाँ से हम।
अच्छा। और आज आप लोग कितने लोग किसान आए हैं?
हाँ, हम यहाँ दस बारह लोग आए, पंद्रह लोग।
अच्छा।
हाँ।
और यहाँ पर आ, आके आप लोगों ने कुछ
यहाँ पर आकर के सबसे बड़ा महत्व है, लेकिन मैं बता रहा हूँ कि जो अपने घर से आता है तो वो यहाँ अपना आटा मतलब सीधा वगैरह लेकर आए, यहीं वो बनाए, यहीं वो खाए।
हाँ हाँ।
और बनाने खाने के बाद फिर यहाँ प्रसाद चढ़ाए, यहाँ से पानी ले, वो घर जाए, उसको मतलब बब्बा की कृपा रहती है उनके ऊपर। ऐसा नहीं कि वो आए वो सीधा पानी लेके चला जाए तो नहीं।
अच्छा।
यहाँ थोड़ा बैठ, बहुत मतलब बैठना पड़ता है, समय देना पड़ता है थोड़ा बहुत यहाँ मतलब भोजन पानी भी कर सकते बढ़िया पिकनिक टाइप की भी बना सकते हैं।
अच्छा समय देना पड़ता। आज आप लोग कितने बजे से आए यहाँ पे?
हम घर से निकले थे नौ बजे लगभग। तो यहाँ।